Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from DSL Spoken Dr. Mukherjee Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, अक्सर हम लोग बोलते हैं ना कि तू धोबी का कुत्ता है, ना घर का रहेगा ना घाट का रहेगा, है ना, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। तो अक्सर हम लोग बहुत सारे सेंटेंस बोलना तो चाहते हैं, लेकिन वो सेंटेंस एग्जैक्टली मुंह से नहीं निकलता। अंग्रेजी में बात कर रहा हूं तो वो इंग्लिश में नहीं निकल पाता। इसके वजह से बहुत सारा बच्चा जो है वो अपने आप में आत्मग्लानि फील करता है, उसे लगता है स्पीकिंग नहीं आते। छोटे मोटे सेंटेंस तो बोल लेता है, लेकिन बड़े बड़े सेंटेंसेज में अगर वो नहीं बोलता, घर में लड़ते हैं, क्या बोलते हैं, अरे भाभी तुम ना राई का पहाड़ बना देती हो। राई का पहाड़ बना देना यानी कि कुछ ऐसे वर्ड्स, कुछ ऐसे फ्रेजेस, कुछ ऐसे इडियम्स, कुछ ऐसे proverbs जो अगर हम याद करवा दूं आपको, अगर हम मिल करके याद कर लें तो फिर हम लोगों का स्पीकिंग जो है ना एक गजब का मिरेकल हो जाएगा, चमत्कार हो जाएगा। तो क्या आप सब तैयार हैं मेरे साथ? तो कॉपी कलम उठा लीजिए, साथ साथ अगर नहीं भी उठाया तो बस मेरे साथ दोहराते रहिए कि एक एक फ्रेज, एक एक नौ दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, तो इस तरह के सेंटेंसेस को आखिर कैसे याद करें, तो मेरे साथ मिल करके आज गजब का काम करते हैं और सारे इस तरह के जितने भी हैं सेंटेंसेस आज मिल करके याद कर जाते हैं ताकि बोलने में लिखने में दिक्कत ना हो। तो आइए चलते हैं मेरे साथ और यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे सम इंपॉर्टेंट proverbs. या देखो, बिना आग के धुआं नहीं उठता, यानी आपने सुना हो कहावत कि भाई बिना आग के धुआं नहीं उठता है। कहीं भी धुआं हो रहा है इसका मतलब आग जरूर लगा है, आग है कहीं ना कहीं तभी तो धुआं है। यानी धुआं कहां से है? आग से है। तो हमने क्या कहा, there is no smoke without fire, there is no smoke without fire, यानी बिना कोई काम, बिना कोई बात हुए ये चर्चा कैसे हुआ है। कोई जरूरी नहीं है कि इस फ्रेज को ऐसे ही बोलना है कि बिना आग के धुआं नहीं उठता, इसको ऐसे बोलना है। किसी के बारे में कोई हल्ला उड़ जाता है, किसी के बारे में कोई बात हो जाता है तो क्या कहते हैं, जरूर कोई बात रहा होगा, जरूर कोई चक्कर रहा होगा। तो there is no smoke without fire, यानी बिना फायर के स्मोक नहीं हो सकता। तो मेरे साथ दोहराओ ना, there is no smoke without fire, there is no smoke without fire, यानी कुछ ना कुछ बात है तभी ये धुआं उठ रहा है, कुछ ना कुछ बात है, दाल में कुछ काला है, कुछ ना कुछ चक्कर है तभी ये बात हुआ है। अगला कह रहा है लालच बुरी बला है, है ना, greed is the root of all evils, यानी सारे बुराइयों की जड़ लालच है, सारे बुराइयों का जड़ लालच है, यानी greed is the root of all evils. अभी देखो ना, अपना चैनल जो है चोरी कर लिया, यानी लालच आ गया उसके पास, तो लालच सारी बुराइयों का जड़ है। सारी बुराइयों का जड़ क्या है? लालच।
तो लालच हो गया उसको, तो लालच बुरी बला है, यानी सारी बुराइयों का जड़ लालच है। किसी व्यक्ति को लालच आ जाता है, लोभ बन जाता है, फिर वो बैंक लूटता है, चोरी करना शुरू करता है। Greed is the root of all evils, यानी ग्रीड जो है, लालच जो है, है ना, रूट है, जड़ है, सारे बुराइयों का जड़ लालच है। इसलिए लालच से हमेशा बचना चाहिए मेरे दोस्त। अगला पॉइंट है, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, जो भौंकता है वो काटता नहीं, जो चिल्लाता है वो करता नहीं। यानी बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट। अगर वो जो गरजता है बोलोगे तो हो जाएगा बार्किंग डॉग सेल्डम बाइट्स। यहाँ पे बाइट्स तब करना जब सिंगुलर होगा। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट। जो गरजता है वो बरसता नहीं, बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट्स। यानी जो चिल्लाता है वो करता नहीं, है ना, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। व्यक्ति की बात कर रहा है, यानी जो चिल्लाता है वो कुछ नहीं करता, जो भौंकता है वो काटता नहीं है। बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट्स, मेरे साथ दोहराओ ना, बार्किंग डॉग्स सेल्डम बाइट्स, याद हो गया ना, बोल चाल जरूर प्रयोग करना है इसको। अगला वर्ड देखो, टीट फॉर टैट, जैसे को तैसा, यानी जो जैसा करे वैसा करो। टीट फॉर टैट, जैसे को तैसा। अगर वो तुम्हारे खिलाफ कुछ किया, तुमने कुछ करा, तुमको मारा, तुमने भी मारा, तुमने मारा, ईश्वर ने उसे मार दिया। टिट फॉर टैट, उल्टा जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट, है ना। मुंह में राम बगल में छुरी, यानी ऊपर से राम राम कर रहे हैं, बगल में छुरी लिए, है ना। यानी कहने का सेंस ये है कि सारा कर्म कर रहा है, सारा कर्म कर रहा है, ऊपर से दिखावा कर रहा है। A wolf in lamb's clothings, a wolf in lamb's clothing, भेड़िया के मुंह में लैम्ब चला गया है, तो भाई मुंह में राम बगल में छुरी, मुख में राम बगल में छुरी, याद हो रहा है ना? बोलो ना मेरे साथ, फिर बोलो। अब देखो यहाँ पे ऐप आ गया, बोलने की बात नहीं, ऐप डाउनलोड करो। ये ऐप आ गया तो इसको डाउनलोड करिए तुरंत। ये बीच में आ गया ना ऐप, तो इसको क्रांतिकारी फोटो वाला ऐप है ये। आप कहाँ जाइए, प्ले स्टोर पे, प्ले स्टोर पे जाकर के Krantikari English ऐप को डाउनलोड करिए। क्यों करें डाउनलोड सर? क्योंकि इसमें सारे फ्रेजेस जो है पढ़ा रहा हूं ना, ऐप में भी डलवा देता हूं। इसके साथ साथ जितने भी काम करता हूं सब आपको डला रहता है, जितना भी क्लास लेता हूं सब इस ऐप में मिलता है। तो इस ऐप को डाउनलोड करके बारीकी से आप इसको फील करें, बारीकी से देखें इसमें क्या क्या है। टेस्ट सीरीज है, क्लास है, क्लाउज हर पार्ट मिलेगा, स्पीकिंग है, फाउंडेशन हर बैच मिलेगा। डिटेल क्लास करना चाहते हो तो नंबर दिया गया है, इस ऐप के साथ साथ फोन नंबर दिया गया है, उस नंबर पे कॉल भी करें मुझे। आप कॉल करेंगे ना तो आप मेरे से बात करेंगे और मुझे आपसे बात करना बहुत अच्छा लगता है। तो आपको डिटेल क्लास चाहिए तो बात करिए, कोई कंफ्यूजन है ऐप डाउनलोड करने में तो बात कीजिए, कहीं भी ऐप चलाने में दिक्कत है तो बात करिए। ये ऐप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई पैसा नहीं लगेगा डाउनलोड करने में, तो आप इसको डाउनलोड करें। आगे बढ़िए।
All's wells that's ends well, अंत भला तो सब भला। भाई क्लास में अंग्रेजी सीख गए, अंत भला तो सब भला, यानी कि all's well that ends well, यानी कि अंत भला तो सब भला। अब अंत में भला हो गया, पूरा काम समाप्त हो गया, पूरा कोर्स फिनिश हो गया, तो अंत भला तो सब भला, यानी अंत भला तो सब भला। बहुत बढ़िया। अब देखो, नेकी कर दरिया में डाल, यानी आप नहीं कहते यार मैं भलाई कर देता हूं ना, मुझे फरता नहीं है, मैं भला कर देता हूं, मेरे ऊपर नहीं आता, हम उसको भला किए, उसको भला किए, उसको भला किए, यानी डू गुड, अच्छा करो, and cast into the river, यानी नेकी कर दरिया में डाल। बोलो मेरे साथ, do good and cast in into the river. Do good, अच्छा करो, and cast in, cast in मतलब फेंक देना, इनटू द रिवर नदी में डाल दो, यानी नेकी कर दरिया में डाल, अच्छा काम करो त्याग दो, अच्छे करके भूल जाओ, दस जगह ढोल मत पीटो कि हमने ये अच्छा किया, वो अच्छा किया, ये अच्छा किया। नेकी कर दरिया में डाल। ऊंची दुकान फीकी पकवान, नहीं होता है कभी कभी दुकान बहुत बड़ा सा है, सामान बेकार मिलता है। Great cry little wool, great cry little wool, ऊंची दुकान फीकी पकवान, दुकान बहुत बड़ा है, सामान घटिया मिलता है। तो इस तरह से क्या होता है, नाम बड़ा है काम छोटा है, ऊंची दुकान फीकी पकवान। समझ में आ रहा सबको? अगला वर्ड है गुड माइंड गुड फाइंड, आप भला तो जग भला। भाई जैसा चश्मा रखो वैसा देखोगे ना, यानी आप अगर अच्छे हैं तो लोग आपको अच्छे दिखेंगे, आप अगर बुरे हैं तो लोग बुरे दिखेंगे, यानी आप भला तो जग भला, आप अच्छे तो जग अच्छे, आप बुरे जग बुरे, तो आप भला तो जग भला, आप भला तो जग भला। बोलो ना मेरे साथ, good mind good find, good mind good find, आप भला तो जग भला। बहुत अच्छा, मेरे साथ दोहराओ। हार्ड नट टू क्रैक, लोहे के चने चबाना, हार्ड नट टू क्रैक मतलब कठिन होना, इसको हम कह सकते हैं कठिन होना, इसको कह सकते हैं कठिन होना, यानी English is not hard nut to crack, English is not hard nut to crack, it just dime a dozen. बोलो मेरे साथ, English is not hard nut to crack, it just dime a dozen, I will start from the scratch. यानी इंग्लिश, यहाँ पे तीन फ्रेज बोला मैंने, हमने बोला English is not hard nut to crack, English बहुत कठिन नहीं है, it just dime a dozen, ये बिल्कुल आसान है, डाइम अ डजन का मतलब आसान है। I will start from scratch, from scratch का मतलब होता है शुरुआत से शुरू करना, बिगिनिंग से शुरू करना। I will start from scratch, I will start from the scratch, मैं बिल्कुल बेसिक शुरू करूंगा। English is not hard nut to crack, it just dime a dozen, I will start from the scratch. Clear हुआ? इस तरह से बोलना है सेंटेंस, आपको बोलना आसान हो जाएगा। नो पेन्स नो गेन्स, यानी बिना सेवा मेवा नहीं मिलता। नो पेन्स, भाई ठंडे का मौसम है, ओ अब आपको क्या करना पड़ेगा? पढ़ना तो पड़ेगा ही। जब तक पेन नहीं गेन नहीं, पेन नहीं गेन नहीं, पढ़ोगे नहीं तो दिमाग में जाएगा कैसे? नो पेन्स नो गेन्स, बिना सेवा मेवा नहीं मिलता। नो पेन्स नो गेन्स, बिना सेवा मेवा नहीं मिलता। अगला वर्ड है living from hand to mouth. रोज कुआं खोदना, रोज पानी पीना, इसका मतलब हुआ from hand to mouth. From hand to mouth का मतलब होता है कठिनाई से गुजारा होना। इसको आप कह सकते हो कठिनाई से, कठिनाई से गुजारा चलना, कठिनाई से गुजारा चलना, यानी गुजारा कैसा चल रहा है बच्चे? कठिनाई से। Living from hand to mouth, यानी हैंड टू माउथ हो गया, कठिनाई से जीवन यापन हो रहा है, गुजारा उसका मुश्किल से चल रहा है, हैंड टू माउथ है, रोज कमाना रोज खाना है, रोज कमा रहा है रोज खा रहा है, हैंड टू माउथ हो गया। समझ पा रहे हो सब लोग? अगला वर्ड है वॉल्स हैव ईयर्स। बेटा संभल के बात करना, दीवारों के भी कान होते हैं। वॉल्स हैव ईयर्स, दीवारों के भी कान होते हैं, है ना? तो दीवारों के भी कान होते हैं, वॉल्स हैव ईयर्स, दीवारों के भी कान होते हैं, इसलिए संभल के रहना, दीवारों के भी कान होते हैं, बच के रहना, ये बहुत ही खतरनाक है, दीवारों के भी कान होते हैं, तो आपको बच के रहना है, तब काम करना है। Innocent have nothing to fear, सांच को आंच नहीं, है ना। Innocent have nothing to fear, भाई जो इनोसेंट है, जो सत्य है, जो सत्य पड़ा हुआ है, उसको कोई डरने की जरूरत नहीं है। Innocent have nothing to fear, जो इनोसेंट है, जो सत्य है, वो बिल्कुल अडिग खड़ा है, उसको डरने की आवश्यकता नहीं। सांच को आंच क्या, जो सत्य है उसको डरने की जरूरत क्या है। No innocent have nothing to fear. बोलो ना मेरे साथ, where there is will there is a way, जहां चाह वहां राह। Where there is a will there is a way, जहां चाह वहां राह। बोलो मेरे साथ, where there is a will there is a way, जहां चाह वहां राह। इसको आप दस और बोल सकते हो, जहां प्यास वहां पानी, जहां आग वहां धुआं। Where there is fire there is smoke, है ना। जहां जीवन वहां पानी। Where there is water there is life, जहां पानी है वहीं जीवन है। तो where there is water, where there is smoke, where there is will, जहां इच्छा, जहां चाह वहां राह। ठीक है बेटा, अगला कॉन्सेप्ट इसको पढ़ाऊंगा। बूंद बूंद करके घड़ा भरता है, may a little makes a mickle, यानी जब बूंद बूंद करोगे तभी तो घड़ा भरेगा, यानी एक एक बूंद करके घड़ा भर जाता है। Many a little makes a mickle, many a little, बोलो ना मेरे साथ, many a little makes a mickle, बूंद बूंद करके घड़ा भरता है, यानी बूंद बूंद करके तालाब भरता है, बूंद घड़ा भरता है, एक एक बूंद का वैल्यू है। यहाँ पे काम करना पड़ेगा आपको। धन से धन कमाया जाता है, money begets money, धन से धन कमाया जाता है, यानी धन से धन, यानी धन धन को अट्रैक्ट करता है। आपके पास लाख रुपया है, आपने फ्लैट ले लिया, वहां से रेंट आ रहा है, रेंट बचा वहां पे क्या है, रेंट बचा के और कुछ काम कर लिया, धन आया तो और धन कमा रहे हैं, यानी धन से धन कमाया जाता है। Money begets money. Killing two birds with one stone, एक तीर से दो शिकार, एक तीर मारा दो शिकार हुआ। किलिंग टू बर्ड्स, इन दो बर्ड्स को मार दिया, विथ वन स्टोन, एक तीर से दो निशान हुआ, एक तीर चलाया दो निशाना, दो बर्ड्स घायल हो गए। Living two birds with one stone, एक तीर से दो शिकार, है ना। बोलो मेरे साथ, killing two birds with one stone, एक तीर से दो निशाना। बहुत बढ़िया। Necessity is the mother of invention, आवश्यकता आविष्कार की जननी है, आवश्यकता आविष्कार की जननी है। Necessity is the mother of invention, आवश्यकता, आपको फोन की आवश्यकता हुई आविष्कार हो गया, एरोप्लेन की आवश्यकता हुई आविष्कार हो गया, पेन की आवश्यकता हुई आविष्कार हो गया। तो आवश्यकता आविष्कार की जननी है। नेसेसिटी बोलो ना, necessity is the mother of invention, necessity is the mother of invention, आवश्यकता आविष्कार की जननी है। <clears throat> सॉरी, मुसीबत अकेले नहीं आती, मुसीबत एक साथ चारों तरफ से आती है। Misfortune never comes alone, misfortune never come single, misfortune never come singly, misfortune never comes alone. यानी जो मिसफॉर्चून्स है, मुसीबतें हैं, यहाँ मुसीबतें भी कह सकते हैं, मुसीबतें कभी अकेले नहीं आती। Misfortunes never come alone, alone भी कह सकते हैं आप, यानी कभी अकेले नहीं आती। मुसीबत जो है अपने साथ दो चार मुसीबत को और ले आती है, राइट। अगला वर्ड कहता है to make a mountain of a mole hill, राई का पहाड़ बना देना। राई का पहाड़ कैसे बनेगा सर? घर में नहीं होता, तिल का ताड़ बना देना। मतलब बात इतनी सी, इतनी सी बात है। घर में कभी कभी महिलाएं लड़ जाती हैं, इतनी सी बात होती है, उसके बच्चे को उसके बच्चों ने पीट दिया, पहाड़ बन गया, अब तुम संभालो घर को। यानी कि to make a mountain of mole hill, राई का पहाड़ बना दिया, राई का पहाड़ बना दिया। भाई एकता में बल तो है, union is strength, union is strength, unity is strength, एकता में बल, ये तो बात सत्य है भाई, एकता में बल तो है। बहुत बढ़िया। अगला कॉन्सेप्ट कहता है धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का। ये थोड़ा सा बड़ा है, इसको याद कर लेना, है ना। Whistling maid and crowing hen are neither fit for gods nor for men, यानी कि whistling maid and crowing hen are neither fit for gods nor for men. धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का। बहुत बढ़िया। अगला कह रहा है बहती गंगा में हाथ धो लो, धो लो तुम भी हाथ। आज आपको याद करवाऊंगा, याद कर लो, रट लो और डे टू लाइफ में बोलो इसको, तभी मजा है। Make hay while the sun shines, make hay while the sun shines. बहती गंगा में हाथ धो लो भाई, सब लोग लूट रहे हैं तुम भी लूट लो, सब लोग करे तुम भी कर लो, इस तरह से काम आप कर सकते हो। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, to cast pearls before swine, है ना, to cast pearls before swine, बंदर क्या जाने अदरक का, इसका हिंदी अलग है। कास्ट पर्ल्स, कास्ट मतलब डालना, पर्ल्स मतलब मोती, बिफोर मतलब सामने, स्वाइन मतलब सुअर, सुअर के सामने मोती, मोती क्या जाने हाल, यानी कि बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, to cast pearls before swine, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाइन। इसको अगर याद कर लिया ना, ये टोटल अगर याद कर लिया और दिन भर में आपको कहीं ना कहीं प्रयोग में आता ही होगा, फिर देखना आपकी पर्सनालिटी कैसे चेंज होती है, अंग्रेजी बोलने में आपका चमत्कार कैसे होता है। अगर जरा से याद कर लिया ना तो आपकी पर्सनालिटी में चार चांद। दो काम करना है, पहला काम इसे याद करना है, दूसरा काम Krantikari English ऐप डाउनलोड करना है, तीसरा नंबर काम कि आपको, आपको कॉल करना है डीएस इंग्लिश में। और तीसरी बात, स्पोकन में हमने ऑफर दिया है, जिन बच्चों को स्पोकन क्लास चाहिए वो मात्र आपको वन ट्रिपल नाइन, एक हजार नौ सौ निन्यानवे में स्पोकन कर दिया है। तो जिन बच्चों को चाहिए फाउंडेशन कोर्स करना, आपको जीरो से पढ़ना है, बिल्कुल शुरुआत शुरू करना है, तो आप फाउंडेशन कोर्स में लीजिए। जिनको अंग्रेजी आता है तो स्पोकन में लीजिए, जिनको दोनों चाहिए तो आप पता करो कौन सा ऑफर है। मेरे यहाँ किताब मिलता है, ऐसे ऐसे दस बारह बुक्स मिलेंगे जिसके माध्यम से आपको बेसिक किताब मिलेगा। देख लो बेसिक किताब इस तरह का है, ये सारे बुक्स अपने पास मंगा लें, आपको आवश्यकता है टोटल दस बारह किताब मिलेगा, फाउंडेशन प्लस स्पोकन। आप पढ़िए बढ़िया से, घर बैठ के पढ़िए, बढ़िया से पढ़िए। पढ़ना है तो बारीकी से पढ़िए, जड़ से पढ़िए, रूट से पढ़िए। फिर आपसे मिलता हूं अगले क्लास में, अगले वीडियोज में। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and God bless. मेरे प्यारे दोस्त तरह रोज वो क्या पढ़ना चाहते हैं, बहुत बच्चों का डिमांड है, सर वो क्या मेरी कराओ ना, वो क्या।
मेरे प्यार दोस्त आप आपको ये वीडियो लगातार दे रहा हूँ। आपको सीखना है कि कितने तरह से।